रविवार को बकरीद है, ऐसे में राजधानी Lucknow में कितना मजबूत रहेगा सुरक्षा व्यवस्था के सुरक्षा सुरक्षा व्यवस्था का तंत्र, इस सवाल पर जनता टीवी से खास बातचीत की Lucknow पुलिस कमिश्नर डीके ठाकुर ने। कहा, बकरीद को लेकर सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। शहर को चौदह जोन और इकतीस सेक्टर्स में डिवाइड किया गया है। यहाँ पीएसी और आरएएफ भी तैनात रहने वाला है। साथ ही साथ हम धर्म गुरुओं और मौलानाओं से भी बातचीत कर रहे हैं ताकि सौहार्दपूर्ण माहौल बना रहे। प्रतिबंधित जानवरों को लेकर के भी हम पूरी तरीके से सतर्क हैं ताकि किसी प्रतिबंधित पशु की कुर्बानी ना दी जाए। सोशल मीडिया पर भी हम पूरी तरीके से एक्टिव नजर आएंगे।
रविवार को बकरीद है, ऐसे में पुलिस प्रशासन से लेकर शासन तक पूरी तरीके से सक्रिय नजर आ रहा है। ऐसे में खास बातचीत के लिए हमारे साथ Lucknow कमिश्नर डीके ठाकुर जी मौजूद हैं, उनसे ही बातचीत करते हैं। आ, सर, रविवार को बकरीद है, ऐसे में अभी मुख्यमंत्री के साथ भी आप लोग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के तहत जुड़े थे, ऐसे में क्या सुरक्षा व्यवस्था किया गया है?
देखिए, रविवार को जो बकरीद का त्यौहार है वो केवल एक दिन नहीं, तीन दिनों तक चलता है। तीन दिन तो कुर्बानी दी जाती है और रविवार को नमाज पढ़ा जाता है, नमाज अदा की जाती है। नमाज अदा करने के लिए हमारे तीन प्रमुख मस्जिद हैं। ईदगाह हैं, जो ऐशबाग में ईदगाह है, टीले वाली मस्जिद है, आसफी इमामबाड़ा है। इसके अलावा भी तमाम सैकड़ों मस्जिदें हैं। उन सब जगहों पर हमारे द्वारा पुलिस का प्रबंध किया गया है और जहाँ जहाँ पर कुर्बानी दी जाती है वहाँ वहाँ पर पुलिस प्रबंध किए गए हैं। जिला प्रशासन के साथ मिलकर नगर निगम, स्वास्थ्य विभाग, बिजली विभाग, सड़क परिवहन विभाग, सबके साथ हम लोग की इंटर कोऑर्डिनेशन मीटिंग हो चुकी है। जहाँ जहाँ जो इंतजाम किए जाने इंतजाम किए जा रहे हैं। माननीय मुख्यमंत्री के शासन प्रशासन के ये निर्देश हैं इस बार हर एक बार की तरह कि जो भी कुर्बानी की जाए सार्वजनिक स्थलों पर कोई कुर्बानी ना की जाए, नंबर एक, किसी भी प्रतिबंधित पशु कुर्बानी ना की जाए और कुर्बानी करने के बाद जो उनके अवशेष लिए जाए जाते हैं वो ले जाने ट्रांसपोर्टेशन में कहीं भी गड़बड़ी ना की जाए, कहीं भी जो उनके अवशेष गिराए ना जाए, इसकी व्यवस्था कर रहे हैं। सब जगह हमारे नगर निगम टीम साथ में रहेगी। कल भी हम लोग ने डिविजनल कमिश्नर के साथ बैठ करके तमाम विभागों के साथ बैठ कर मीटिंग की है। नगर निगम के जो अधिकारी, जोनल अफसर लेवल के अधिकारी, उनके साथ मिलकर थाना चौकी मीटिंग हुई है। हम समझते हैं हमारी सारी जो तैयारियां हैं पूरी हैं। हमने इन लोगों के जो मुख्य मुख्य धर्मगुरु हैं, मौलाना हैं, उनके साथ मीटिंग की है, उनके साथ बातें की है, उनको अपने संदेशों को संदेशों से अवगत कराया है, उनकी समस्याओं को सुना है, उनकी समस्याओं का हम लोगों ने समाधान किया है।
सर, आपने प्रतिबंधित पशुओं की बात की, लेकिन आ, साफ तौर पे देखा जाता है कि जब भी बकरीद आता है तो उस अवसर पे हम देखते हैं सोशल मीडिया पे एक तरह से अफवाह फैल जाता है कि गौ हत्या किया गया इस दिन। उसको लेकर, ताकि अफवाह ना फैलने पाए, उसको लेकर सोशल मीडिया पर आखिरकार पुलिस विभाग जो है कैसे सक्रियता बरतेगा?
सोशल मीडिया पर हमारी निगाह रहती है। हमारी अपनी सोशल मीडिया टीम है जो मॉनिटरिंग करती रहती है। डीजीपी ऑफिस में सोशल मीडिया टीम वो मॉनिटरिंग करती रहती है। सोशल मीडिया पर पिछले करीब दो तीन महीनों से हम लोग सक्रिय हैं। आपने देखा होगा कि जुम्मे की नमाज को लेकर के कानपुर में, प्रयागराज में जब जो घटनाएं हुई थी उसको लेकर जहाँ जहाँ प्रतिक्रिया हो रही थी, उस पर जहाँ जहाँ सोशल सोशल मीडिया पोस्ट आ रहे थे, उन सबको हम लोगों ने देखा है। जहाँ जहाँ लोगों ने गलत पोस्ट किया है उन लोगों ने बुला के हम लोगों ने काउंसलिंग की, समझाया बुझाया। सब लोग इससे सतर्क हुए हैं, इससे विरत हुए हैं। Lucknow में कोई ऐसी घटना नहीं आई है जहाँ तक बहुत सारी कोई आपत्तिजनक बातें सोशल मीडिया पर लिखी गई हों, लेकिन फिर भी आगे के लिए भी हम लोग सतर्क हैं। और जो भी Lucknow का आम नागरिक है उनसे मैं यही अपील करना चाहूँगा कि सोशल मीडिया है, उसका सही उपयोग करें, दुरुपयोग ना करें। सोशल मीडिया के माध्यम से कोई गलत अफवाह ना फैलाएं, सोशल मीडिया पर कोई आपत्तिजनक पोस्ट या कमेंट ना लिखें।
बिल्कुल। आखिरी सवाल है कि 550 मस्जिदें जो ऐसी हैं जो संवेदनशील क्षेत्रों में आती हैं, गुडम्बा हुआ, अमीनाबाद हुआ, तमाम ऐसे सैकड़ों इलाके हैं, लेकिन उसके लिए क्या अलग से सतर्कता बरती जा रही है कुछ, क्योंकि वो संवेदनशील है और लगातार जो भी घटनाएं होती हैं गंभीर तो उन्हीं क्षेत्रों में देखा जाता है।
जी, जितने सारे मस्जिद सबको हमने आइडेंटिफाई किया है, उनके सारे थानों पर हम लोगों ने पीस कमेटी मीटिंग बुलाई है। उन सारे जगहों पर हमारी पुलिस प्रबंध रहेंगे। पुलिस प्रबंध दो तरह के रहेंगे, हमारी स्टैटिक पिकेटिंग भी रहेगी, उसके अनुसार हमारे अलावा हमारी पेट्रोलिंग की व्यवस्था भी रहेगी, हमारी सारी व्यवस्था रहेगी।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर। ये थे Lucknow कमिश्नर के डीके ठाकुर जी। इनका साफ तौर पे कहना था शासन ही नहीं बल्कि पूरा प्रशासन भी मुस्तैद है और किसी भी कहीं भी किसी तरह का किसी की भी तरह का सौहार्द ना बिगड़ने पाए, इसका लेकर पूरी तरीके से पैनी नजर रखें। जहां तक सोशल मीडिया की बात है तो वहां पे भी अफवाहों पर हम पाबंद लगाने के लिए पूरी तरीके से सक्रियता बरत रहे हैं। कैमरामैन राजेश के साथ मैं जया सिंह, Janta TV, Lucknow.